अगर मैं तुम्हें कहूँ कि तुम एक कार को बैलेंस कर सकते हो सिर्फ और सिर्फ अपने बॉडी वेट की मदद से, तो क्या तुम मुझ पर यकीन करोगे? तो आओ fluids और पास्कल्स लॉ के बारे में पढ़ते हैं इसे समझने के लिए। तो फ्लूइड एक ऐसी चीज है जिसका कि खुद का कोई शेप या कोई साइज नहीं हो। जिस कंटेनर में तुम फ्लूइड को डालो, ये उसी कंटेनर की शेप और साइज ले लेगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पे एक बलून है और इसे मैंने कंप्लीटली फिल कर दिया है पानी के साथ। तो मैं कहूँगा कि पानी का शेप वही होने वाला है जो कि बलून का शेप है। अगर मैं बलून को स्क्वीज कर दूं कुछ ऐसे इस शेप में, तो पानी का शेप भी ऐसा ही होने वाला है। अब अगर बलून में पानी की जगह पे कुछ गैस होती, ऑक्सीजन गैस, तो मैं कहता कि ऑक्सीजन गैस की भी शेप ये बिल्कुल ही बलून के शेप की है। अगर मैं बलून को स्क्वीज कर दूं तो गैस की भी शेप बिल्कुल ऐसे ही हो जाने वाली है। तो यानी कि हम लिख लेंगे कि फ्लूइड ये ऐसी मटेरियल है जिसका कि खुद का कोई शेप साइज नहीं होता है, ये कंटेनर का शेप और साइज ले लेती हैं। Take the shape of container. और हमने ये भी देख लिया कि फ्लूइड दो तरीके की होती हैं, एक तरीका हो गया गैस, एक टाइप हो गया गैस, और एक टाइप होगी liquids. Liquids का एग्जांपल हमने लिया था वाटर और गैस का हमने एग्जांपल लिया था ऑक्सीजन। लेकिन इन दोनों कैटेगरीज में बहुत ही डिफरेंस है। देखो गैस ये एक्चुअली में कंप्रेसिबल होती है, ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, कंप्रेसिबल। इसका मतलब कि अगर मैं वो बलून लूँ ना जिसमें कि गैस भरी हुई थी और उसे चारों तरफ से दबाऊं तो ये बलून दब जाने वाली है, ये कंप्रेस हो जाने वाली है और गैस की वॉल्यूम कम हो जाएगी, यानी कि गैस ज़्यादा डेंस हो जाने वाली है इस बलून के अंदर। ये कंप्रेसिबल होती है। लेकिन अगर वहीं पे तुम liquids की बात करो तो ये liquids ये ऑलमोस्ट इनकम्प्रेसिबल होते हैं, यानी कि तुम अगर वो बलून लो जिसमें कि पूरा कंप्लीटली पानी भरा हुआ था, लिक्विड भरा हुआ था, और उसे चारों तरफ से दबाने की कोशिश करो तो भी उस बलून की वॉल्यूम में ज़्यादा कोई चेंज नहीं आने वाला है, नेग्लिजिबल चेंज आने वाला है। यानी कि हम ये मान सकते हैं कि liquids ऑलमोस्ट इनकम्प्रेसिबल होती हैं और अगर हम कुछ भी कर लें तो liquids की वॉल्यूम में चेंज नहीं आने वाला है। अब आओ इसी कॉन्सेप्ट की मदद से एक अजीबोगरीब मशीन के बारे में पढ़ते हैं। थोड़ी सी जगह बना लेते हैं और ये आ गई मेरी मशीन। ये थोड़ा अजीब सी ट्यूब टाइप की दिख रही होगी। इसका एक एंड ये थोड़ा सा पतला है, ये नैरो है, और इसका दूसरा एंड ये थोड़ा सा चौड़ा है। ये देखो इसका एरिया कुछ ए वन होने वाला है और इसका क्रॉस सेक्शन एरिया ये कुछ ए टू होने वाला है। अब मैं इस ट्यूब को भर दूंगा पानी से। ये मैंने इसे भर दिया है यहाँ से यहाँ तक पानी से। अब देखो तुम्हें अंदाज़ा हो गया होगा कि अगर मैं इसे यहाँ से ढकेलूं, इस लेयर को मैं यहाँ से ढकेलूं, तो क्या होगा कि ये तो नीचे दब जाएगी, लेकिन पानी इधर से ऊपर उठने वाला होगा। देखो मैं इसे ढकेलने वाला हूँ इस पिस्टन की मदद से। इस पिस्टन को मैं ले जाऊंगा नीचे की तरफ और फिर इस पूरे लेयर को यहाँ से ऐसे ढकेलने वाला हूँ कुछ डी वन डिस्टेंस से। यानी कि यहाँ लिक्विड की लेवल ये पहले यहाँ थी और फिर अब यहाँ से यहाँ आ गई है, यानी कुछ डी वन मीटर्स नीचे आ गई है। अब देखो मुझे पता है कि लिक्विड ऑलमोस्ट इनकम्प्रेसिबल होती है, यानी कि अगर मैंने लिक्विड को यहाँ से दबाया तो ये दबेगी तो है नहीं, इसका मतलब इस लेवल को ऊपर जाना पड़ेगा।
ये वाली लेयर ये थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगी क्योंकि मैंने पानी को यहाँ पे दबा दिया है ना, और ये कुछ ऊपर उठने वाली है D2 से। ये यहाँ पे पहले थी और यहाँ से फिर यहाँ पे आ गई, कुछ D2 metres ऊपर। अब देखो, अगर लिक्विड ये कंप्लीटली इनकम्प्रेसिबल है, ये ऑलमोस्ट इनकम्प्रेसिबल है, तो यानी कि इसकी ओरिजिनल वॉल्यूम में ये कोई चेंज नहीं आ सकता है। तो यानी कि मैंने यहाँ पे इस लेयर को जब दबाया तो मैंने वॉल्यूम को कुछ कंप्रेस करने की कोशिश की। कितनी वॉल्यूम को मैंने कंप्रेस किया? तो देखो ये एरिया था A1 और इसे मैंने दबा दिया कुछ D1 से, तो यानी कि इतनी वॉल्यूम ऑफ वाटर इसे मैंने डिस्प्लेस कर दिया, इसे मैंने दबा दिया। यानी कि मैंने जो वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ वाटर जो मैंने पुश किया वो आ जाएगा एज वॉल्यूम वन, ये हो गया A one into D one के बराबर, A one into D one, इतना वॉल्यूम ऑफ वाटर मैंने कंप्रेस कर दिया, तो इतना ही वॉल्यूम ऑफ वाटर यहाँ से बाहर भी आना चाहिए, ऊपर भी आना चाहिए, ताकि वॉल्यूम में चेंज ना हो, बिल्कुल ही सेम रहे। तो आओ लिख लेते हैं, वॉल्यूम जो ऊपर आया होगा यानी कि we to, ये बराबर होने वाला है ये क्रॉस सेक्शन एरिया ए टू और ये डिस्टेंस डी टू, इतनी वॉल्यूम ऑफ वाटर में चेंज आई होगी, बढ़ गई होगी वॉल्यूम ऑफ वाटर। तो इसे लिखेंगे A two into D two, और मैं ये बोल रहा हूँ कि ये जितना वॉल्यूम मैंने कंप्रेस किया उतना बराबर होना चाहिए जितना वॉल्यूम में एक्सपेंशन हुआ, ताकि ओरिजिनल वॉल्यूम ऑफ लिक्विड ये सेम रहे, यानी कि दिस पूरी चीज़ ये बराबर होने वाली है। तो मैं लिख सकता हूँ A one D one is equal to A two D two. अब यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन तुम्हारे दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा कि हम ये सब कर ही क्यों रहे हैं। तो देखो, इस मशीन में मैं अब वर्क के कॉन्सेप्ट्स लगाने वाला हूँ और इसकी मदद से हम ये देखेंगे कि प्रेशर इन liquids इसके बारे में क्या निकल के आता है। तो देखो, यहाँ पे पिस्टन पहले इस लेवल पे थी, अब इस पे मैंने कुछ फोर्स लगाया होगा नीचे के डायरेक्शन में, कुछ ऐसे, कुछ एफ वन फोर्स, जिसके कारण ये पिस्टन इसने वाटर को कंप्रेस कर दिया, कुछ डी वन कंप्रेस कर दिया। अब देखो, फोर्स इस डायरेक्शन में है, डी वन डिस्प्लेसमेंट ये भी इसी डायरेक्शन में है, यानी कि मैंने इस सिस्टम पे कुछ पॉजिटिव वर्क किया है, और वर्क होता है अमाउंट ऑफ एनर्जी ट्रांसफर्ड, और अगर वर्क पॉजिटिव हो यानी कि एनर्जी ट्रांसफर हुई है सिस्टम में, एनर्जी दी गई है सिस्टम में, तो यहाँ पे वर्क इन हो रहा है। अब देखो, अगर सिस्टम में कोई फ्रिक्शन में एनर्जी का लॉस नहीं हो रहा है, थर्मल हीट में कुछ एनर्जी का लॉस नहीं हो रहा है, यानी कि एनर्जी कंप्लीटली कंजर्व्ड है, जितनी एनर्जी सिस्टम में आई उतनी ही एनर्जी बाहर भी जाने वाली है, जितना वर्क इन हुआ उतना ही वर्क आउट होने वाला है। देखो, इसे देखने के लिए मैं यहाँ पे एक पिस्टन लगाने वाला हूँ। मान लो कि स्टार्टिंग में इस लेवल पे भी एक पिस्टन थी, जब मैंने इस पिस्टन को नीचे ढकेला तो ये मासलेस पिस्टन ये ऊपर की तरफ उठ, उठ गई होगी वाटर के लेवल के साथ, डी टू ऊपर उठ गई होगी। तो यानी कि इस पिस्टन पे कुछ फोर्स लग रहा होगा ऊपर की तरफ, पानी कुछ फोर्स लगा रही होगी ऊपर की तरफ, एफ टू का फोर्स, इसे मैं यहां लिख लेता हूं, एफ टू का फोर्स मान लेते हैं।
और इसके कारण कुछ डिस्प्लेसमेंट हुआ ऊपर की तरफ, बाहर की तरफ, यानी कि पानी ने इस पिस्टन पे कुछ वर्क किया और ये हो जाएगा वर्क आउट। अब अगर सारी एनर्जी कंजर्व्ड है तो यानी कि वर्क इन ये बराबर होने वाला है वर्क आउट के। अब उसे लिख लेते हैं, work in W in is equal to W out, क्योंकि एनर्जी कंजर्व्ड है। अब आओ कैलकुलेट करते हैं कि वर्क इन ये है कितना। तो वर्क हो जाता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स है मेरा एफ वन इंटू डिस्प्लेसमेंट, ये हुआ है डी वन। अब ये बराबर होने वाला है वर्कआउट जो कि F two into D two के, F two into D two. अब देखो यहाँ डी वन और डी टू की वैल्यूज मैं इन इक्वेशन से निकाल सकता हूँ वॉल्यूम और एरिया के टर्म्स में। यहाँ पे अगर देखो डी वन, अगर दोनों साइड में ए वन से डिवाइड कर दूं तो मेरे पास आ जाएगी D one is equal to V one by A one, V one by A one. तो यहाँ से मैं उठा के लिख सकता हूँ यहाँ पे एफ वन ये बराबर हो जाने वाली है, सॉरी यहाँ पे डी वन के जगह पे मैं लिखने वाला हूँ V one by A one, V one by A one. और सिमिलरली मैं इस साइड लिख देने वाला हूँ F two, F two D two के जगह पे मैं लिखूंगा V two by A two, volume two by cross section area two. अब देखो अगर तुम ध्यान दो तो यहाँ पे फोर्स डिवाइड बाई एरिया ये कुछ नहीं बल्कि pressure होता है, यानी कि कितना pressure लग रहा है इस सरफेस पे। तो यहाँ पे मैं लिख देने वाला हूँ F one by A one, ये हो जाएगा P one, P one into volume one, इस साइड की वॉल्यूम ये बराबर होने वाली है, this is equal to pressure two, F two by A two, ये, ये हो जाएगा पी टू, इस साइड की pressure, जो pressure लग रही है इस पिस्टन पे, इंटू we to. अब अगर तुम ध्यान दो तो वी वन और we to ये तो हमने पहले ही निकाल रखा है कि ये वॉल्यूम्स बराबर होने वाले हैं। जितना वॉल्यूम ऑफ वाटर मैंने यहाँ पे डिस्प्लेस किया उतना ही वॉल्यूम ऑफ वाटर यहाँ पे ऊपर भी आ जाने वाला है, यानी कि वी वन ये we to ये बराबर होने वाले हैं, ये हमने पहले ही निकाल लिया था, तो ये कैंसिल आउट हो जाने वाले हैं। और फाइनली हमारे पास निकल के आएगा कि pressure one is equal to pressure two, यानी कि जितना pressure मैंने इस साइड पे लगाया उतना ही pressure यहाँ पे पानी लगा रही है इस पिस्टन पे। अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं एक इनकम्प्रेसिबल liquid लूं और उस पर कुछ एक्सटर्नल pressure लगाऊं पी एक्सटर्नल, तो यानी कि ये एक्सटर्नल pressure ये इक्वली अप्लाई होने वाला है पानी के हर एक पॉइंट पे, यानी कि हर एक पॉइंट की pressure अब पी एक्सटर्नल से बढ़ जाने वाली है, और इसी को हम कहते हैं पास्कल्स लॉ। अब देखो इसे समझने का मेरे पास एक और तरीका है, एक और एग्जाम्पल लेते हैं।
ये मेरे पास एक डीप स्पेस में बलून है जिसे मैंने पानी से भर दिया है। वैसे इस बलून की ये वाली मटेरियल ये तो रबड़ की बनी हुई है, लेकिन ये ट्यूब ये एक रिजिड बॉडी की बनी हुई है, मान लो कि स्टील की ट्यूब है, और इसमें पानी को रोकने के लिए मैंने यहाँ पे एक पिस्टन लगा दिया है। यहाँ पे डीप स्पेस है तो कोई ग्रेविटी की फोर्स नहीं लग रही है, पूरा ही पूरा वैक्यूम है बाहर। अब देखो मैं क्या करूंगा कि इस पिस्टन को मैं पुश करने वाला हूं नीचे की तरफ ऐसे, तो यानी कि मैंने पानी पे कुछ एक्सटर्नल pressure लगा दिया है। अब देखो पास्कल का लॉ ये कहता है कि जितना एक्सटर्नल pressure लगा वही एक्सटर्नल pressure इक्वली लगने वाला है पानी के अंदर हर एक पॉइंट पे, यानी कि हर एक पॉइंट पे pressure अब पी एक्सटर्नल से बढ़ जाने वाला है। यानी कि इस रबड़ पे हर एक पॉइंट पे जो pressure पहले लगा रही थी पानी, वो अब बढ़ जाने वाला है पी एक्सटर्नल से, इक्वल अमाउंट से बढ़ने वाला है। यानी कि इस रबर में एक्सपेंशन इक्वली होने वाला है हर एक डायरेक्शन में, ऐसे। ये हो जाएगी अब हमारी रबड़ की शेप। ये मत समझना कि pressure अब क्योंकि लग रहा है वर्टिकल डायरेक्शन में तो ये रबड़ वर्टिकल डायरेक्शन में ज्यादा एक्सपैंड करनी चाहिए, ऐसे। ऐसा नहीं होने वाला है। और ऐसा इसलिए क्योंकि पास्कल का लॉ ये कहता है कि अगर पी एक्सटर्नल अप्लाई हो तो यानी कि पी एक्सटर्नल इस liquid में इक्वली लगने वाला है हर एक पॉइंट पे, हर एक पॉइंट का pressure इक्वली बढ़ने वाला है पी एक्सटर्नल से। अब आओ इस पे एक इंटरेस्टिंग चीज देखते हैं। ये इसे मैंने हटा दिया और फिर से मैं ले आता हूं अपनी अजीबोगरीब मशीन। अब देखो इसमें हमने ये देखा कि जितना pressure मैं यहां पे लगाऊंगा पिस्टन पे, पी इन, पी इन, उतना ही pressure पानी यहां लगाने वाली है इस पिस्टन पे। पी आउट, पी इन बराबर होने वाला है पी आउट के। तो मान लेते हैं कि यहाँ पे पी इन कुछ दिया हुआ है मेरे पास 10 पास्कल का, पी इन दिया हुआ है कुछ 10 पास्कल्स, या फिर मैं इसे लिख सकता हूं 10 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ये पास्कल या newton metre square, newton per metre square, ये यूनिट हो जाती है pressure की। और मेरे पास दिया हुआ है area, input area A one या ए इन, ये दिया हुआ है कुछ 1 मीटर स्क्वायर। और इस बड़े वाले ट्यूब का एरिया ये दिया हुआ है कुछ A out is equal to 10 times 10 metre square, ये इतना चौड़ा है। अब देखो pressure होता है force per unit area, pressure is equal to force per unit area F in by A in, ठीक है। तो मेरे पास pressure इसकी वैल्यू पता है और एरिया इन इसकी वैल्यू पता है, तो निकालते हैं कि कितने फोर्स से मैंने इस पिस्टन को ढकेला। तो मैं इसे नीचे लिखने वाला हूँ, दोनों साइड में एरिया को मल्टीप्लाई कर दूंगा। अब उसके पहले लिख लेते हैं वैल्यूज। 10 हो गया pressure, ये बराबर है एफ इन, इसकी वैल्यू निकालनी है, divide by area in, area in तो खैर 1 ही होने वाला है, तो यानी कि एफ इन ये हो जाएगा 10, 10 न्यूटन्स, इतने फोर्स से मैंने इस पिस्टन को ढकेला। अब देखो यहां पे कैलकुलेट करते हैं कि फोर्स क्या होगा। P out is equal to F out divide by area out. अब देखो पी आउट ये बराबर होने वाला है पी इन के, यानी कि इसकी वैल्यू भी हो जाएगी 10 पास्कल। तो यहां लिख लेते हैं 10 is equal to F out divide by area out. तो इसकी एरिया ये दी हुई है 10 मीटर स्क्वायर, ये 10 टाइम्स है इनपुट एरिया के। तो अगर मैं एफ आउट की वैल्यू कैलकुलेट करूं, दोनों साइड में 10 को मल्टीप्लाई कर दूंगा तो यहाँ से 10 कैंसिल और ये 10 इंटू 10 ये हो जाने वाला है 100 न्यूटन्स। तो अगर तुम ध्यान से देखो तो जो इनपुट फोर्स था उसका 10 टाइम्स हो रहा है output force. F in 10 है तो आउटपुट फोर्स आ रहा है 100 न्यूटन्स। तो यानी कि ये मशीन एक फोर्स मल्टीप्लायर की तरह एक्ट कर रही है। इस साइड में तुम कुछ फोर्स इनपुट करो तो ये आउटपुट करेगी फोर्स कुछ मल्टीप्लाई करके। इस पर्टिकुलर एग्जांपल में ये 10 टाइम्स मल्टीप्लाई करके फोर्स को आउटपुट कर रही है। अब इसका एक इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन होता है। मान लो कि इस पिस्टन पे एक साइड में मैंने तुम्हें खड़ा कर दिया तो तुम इस पे फोर्स लगा रहे होगे अपने वेट के बराबर, और दूसरी साइड पे मान लो कि मैंने एक कार को रख दिया है जिसका कि वेट तुम्हारे वेट के 10 टाइम्स है, तो यानी कि तुम्हारा वेट अब इस कार के वेट को बैलेंस आउट कर लेने वाला है इस पर्टिकुलर केस में। और अगर तुम थोड़ा सा और वेट बढ़ा दो ना तो क्या होगा कि तुम इस कार को ईजिली डिस्प्लेस भी कर दोगे। अब इस मशीन को हम बोलते हैं हाइड्रोलिक लिफ्ट, और इसका इस्तेमाल कॉमनली होता है, अ, कार्स की गराज में, कार्स को ऊपर नीचे मूव करने के लिए। अब आओ एक बार रिकैप कर लेते हैं। स्टार्टिंग में हमने देखा कि fluids क्या चीज़ होती हैं। Fluids एक ऐसे सब्सटेंस है जिनका कि खुद का कोई शेप नहीं होता है और ये कंटेनर का शेप ले लेती हैं। Fluids दो तरीके की होती हैं, गैस और liquids. गैस कंप्रेसिबल होती हैं लेकिन liquids ये ऑलमोस्ट इनकम्प्रेसिबल होती हैं। अब इसके कारण हमने liquids के लिए एक लॉ डिफाइन किया, पास्कल्स का लॉ। अब ये कहता है कि अगर तुम लिक्विड पे कोई एक्सटर्नल pressure लगाओ तो यही एक्सटर्नल pressure liquid के अंदर हर एक पॉइंट पे अप्लाई होने वाला है। ये एक्स्ट्रा एक्सटर्नल pressure यानी कि लिक्विड के अंदर हर एक पॉइंट का pressure ये अब पी नॉट से बढ़ जाने वाला है। अब इसका हमने एक इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन देखा एज हाइड्रोलिक लिफ्ट, जो कि एक फोर्स मल्टीप्लायर की तरह काम करता है।